नमस्कार, News Click और Communalism Combat की इस खास पेशकिश में आप सभी का स्वागत है आज हमारे साथ मौझूद है वरिष्ट पत्रकार ओम थानवी जी और हम इनसे बात करेंगे भारत के मौझूदा हालात के बारे में हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत है आप साहित्य, समाज और राजनीती इन तीनों शेत्रों से जुड़े रहे हैं तो इन तीनों दुनिया के बारे में आज के भारत के संदर में आप क्या देखते हैं, क्या चल रहा है अभी जो दौर है, उस दौर में मेरा ये मानना है कि जिस तरीके से एमर्जनसी एक एहतियासिक जरूरत साहिते में अपेक्षा के रूप में खड़ी हुई कि लोग जो हैं, वो जो एक अंधेरा दौर था, उसके बारे में अपनी बात प्रतिरोत की जाहिर करें तो लोगों ने जाहिर की, आज का दौर मेरा मानना है कि उस दौर से भी ज्यादा खतरनाक है खतरनाक इस माइने में है कि हम नहीं जानते हैं कि इस देश में कोई इमर्जनसी आयद है लोगों में एक भय, एक दहशत जो है, वो गायम है उसकी वजय यह है कि जो हमारे हाँ सांपरदाईक जाते हैं, उनकमें जो उगरता आगई है उससे देश में वो तब के जो अल्प संक्यक माले जाते हैं उनमें भई है, इतना ही नहीं, जो बहुत संक्यक लोग हैं उनमें भी भय है. तो ऐसे दोर में साहिती से समाज अपिक्षा करता है कि चाहे कितना ही काल जाई सरोकार साहिते का हो लेकिन तातकालिक चीजें भी कई बार काल जाई रचनाय दे सकती है मेरा मानना ये है कि अभी जो हमारा साहिते इस दोर से गुजर रहा है उसमें इस दौर की चाया नजर नहीं आती है क्या हो सकता है कि हमें दिखाई नहीं देती है और कभी बहुत बाद में लोग कहें कि हम लोग तो कुछ लिख रहे थे सिर्फ एक पुरुसकार वापसी की गटना जो है वो काफी नहीं है मेरा मानना यह है कि रचना के क्षेतर में जो पतिरोध है उसको भी जरूर सामने आना चाहिए समाज जो है उसमें भी एक विरोध का जज़बा होना चाहिए समाज हमारे यहां बरदास्त बहुत करता है और वो जो बर्दास्त की है वो उन ताक्तों को ज्यादा मजबूत बनाती है जो आतता ही ताक्ते होती है इस समाज के बारे में मेरा कहना है और तीसरा जो राजनीती के बारे में आपने का उसके बारे में तो दुनिया जानती है कि हमारी जो राजनीती है वो राजनीती काफी ऐसे तत्मों से ओध्प्रोथ हो गई है जो बहुत हिंसिक सोभाव के हैं और जो अल्पसंकित समुदाय जो हमारे देश में हैं एक बहुलताबादी समाज हमारे देश में बनाने की जो कोशिचे हैं वो उनसे खुश नहीं है आप पत्रकार रहे उसके बाद आपने दशुकों तक संपादन किया है तो आपके हिसाब से भारत में आज पत्रकारिता की देशा क्या है किस दोर से बुज़र रही है मैं ये मानता हूँ कि अब जो पत्रकाईता है वो पत्रकाईता उसमें आजादी जो है वो बहुत कम होई है और जो पूझी है जो पहले भी थी क्योंकि बगेर पूझी के अखबार नहीं निकल चकते पहले टीवी तो था नहीं लेकिन उसके बाद टीवी भी दुनिया में आ बलकि देखते देखते ज्यादा वो असरदार साबित हुआ और इसलिए ज्यादा असरदार साबित हुआ कि टीवी के लिए पड़ा लिखा होना जरूरी नहीं है अकबार के लिए पड़ा लिखा होना जरूरी है तो टीवी की पहुंच रेडियो की पहुंच उस समाज तक भी राजदितिक दल अपने अखबार निकालते थे, अपने चैनल भी चलाते थे, अब वो लोग ये काम नहीं करते हैं, अब उनके लिए पूंजी पती ये काम करते हैं, तो वो जो पूंजी पहले जो मैंने कहा पहले भी आती थी, लेकिन वो जो पूंजी आती थी अखबारों मे मेडिया में उसरोकार सामाजिक भी था! अब, वो लोग जो कोई दूस्रा काम कर रहे हैं छाहिए वो टुथ पिस्ट बना रहे हो हो गी का बाजार कर रहे हूँ को तेल का काम कर रहे हूँ कुछ भे काम कर रहे हु, उनके सासरे बड़ी पुची है, तो हाशिये पर राजनिताओं की खुशी के लिए वो कुछ पैसा मीडिया में लगाते हैं आपने किताब लिखी मोहन जुदार उपे वो किताब बहुत चर्चित रही आप उस किताब के बारे में हमें कुछ बता सकेंगे देखिए बहुत चोटी सी किताब है और उसकी चर्चा बहुत हो गई यह संयोग की बात है और शायद इसलिए हुई कि हमारे यहां बंटवारे के बाद पाकिस्तान जाना बहुत मुश्किल था पाकिस्तान में है आप जानते हैं तक्षिरा भी वहीं पर है अडपा भी वहीं पर है तो लोगों को सुवीदा वहां जाने के नहीं मिलती थी मुझको सुवीदा शायद मिल गई इसलिए उस किताब को वहां जाके देखा अपनी आँख से एक जगे देखी जो हमारी संस्क्रती का आदिम तीर्थ कहना चाहिए वो है और अब तक जो चीज़ें सामने आती थी वो बहुत पुरा तात्विक या इतियास के जानकार लोग तो किताबें लिख चुके लेकिन आम फहम भाषा में और थोड़ी सी रोचक डंक से शायद किताब में आई नहीं सामने यह यात्रा संस्मन है दिलचेशता लोगों को पसंद आया पर मेरा मानना है कि उस सिर्फ यात्रा संस्मन नहीं है उसमें जितनी यात्रा मैंने अपने पाउं से की है उतनी उसमें मांसिक यात्रा भी है यानि जो मैंने पढ़ा है हम सब लोग बच्पन से सिंदू सभीता के वारे में पढ़ते हैं और सभोसेद हैं कि हमारा आधिमतीर्थ वो है, आधिवार या वरिंदावन नहीं होसकता है, मुझजदृ होसकता है, हडपा होसकता है. लेकिन हम लोगों को जाने का मौका वहाँ पर नहीं मिलता है कुछ लोगों की फित्रत भी शायद ऐसी हो कि वो धार्मिक तीर्थ इस्तलों की तरफ जादा ध्यान देते हैं मेरा मानना यह है कि जो सांस्कृतिक तीर्थ इस्तल हैं उनकी और हमें कदम बड़ाने चाहिए तो ओ जो में वहाँ जाके आया उसमें मैंने जो देखा उस तो एक चीज है लेकिन उसके साथसाथ जो मैंने पढ़ा और उसके बाद मेरी एक समझ बनी सिंदू सबिता के बारे में उसको रूपाईत किया है एक दूसरे किताब जो कि चे गेवारा के भारत दोरे पर आपने लिखी थी, उस किताब के लिए आपने एक तरह से, उस किताब के जरीए जब आपने भारत को भी एक तरीके से दूसरे बार खोजने की कोशिश की, तो उसका अनुभव आपका कैसा रहा? चे गेवारा जो भारत आये, उस पर मैंने शोद किया और उस पर मैंने लेखों की शिंकला लेकी थी, किताब के रूप में अब आएगी। उनके सोजने से मुझको एक ऐसी चीज मिल गई जो भारत के लिए बहुत महत्वपून है जब चे गेवारा 1969 में भारत आये तो उस वक्त चीन और रूस दो जगे जो सामयबाद था उट दो सामयबाद अपने आप में दो अलग धाराओं में था जो हमारे यहां सामयबाद है रूस से प्रबावित था और जो चे गेवारा थे वो चीन के सामयबाद से प्रबावित थे तो भारत में भारत के सामयबादियों ने और यह अजीब बात है लेकिन ऐसा होता है होता है इतियास में उन्होंने चे गेवारा की उस यात्रा को कोई तवज्यों नहीं दी भारत भी गए फिर वो यहां से कॉलकाता गए और चेगेवारा ने जो तस्वीरें खीची वो भी उपलब्ध हैं जो उन्होंने कलकता वगएरा मिली थी अब तो चुकि सब जगे वो चीज़ें आई तो जब मैंने उन पर यहां कुछ जानना चाहा तो बहुत कम चीज़ें मिली बलकि मैं यहां सरकारी दफ़तर में भी गया और मैंने कहा कि चेगेवारा यहां आए थे तो उन्होंने कहा ऐसा तो हमने सुना नहीं कभी जबकि रोमिनसन की जो जीवनी है उसमें जिकर है अशो का होटल में चेगेवा का माइक वहां सामने पड़ा है तो मैं सीजियो कॉंप्लेक्स में सरकारी फोटोग्राफिक विवाग में खुद गया और जाके उनके निदेशक वहां से मैं लाया उस रिपोर्ट की खासियत ये थी मैं मानता हूं कि बड़ी बात ये थी कि चेगवारा का एक ऐसा वेक्टित तो उससे सामने आता है कि जो उनकी एक हिंसक छवी है वो उसमें एक उदारता का पुट भी हमारे सामने रखता है चेगवारा उसमें गांधी की तरीब करते हैं और भारत में जिस तरीके से बगैर हाथ्यारों के लड़ाई लड़ी गई वो उसकी चर्चा भी करते हैं केपी बानुमती के साथ भी जो बाचीत हुई उसमें भी उन्होंने ये बात कही है कि हमारे लिए ये बिलकुल नई चीज है हमने कभी सुना भी नही कि हाथ्यारों के अलावा भी कोई लड़ाई का तरीका हो सकता है यानि आपको कोई हमला करता है तो खून का बतला खून ही हो सकता है लेकिन भारत आने के बाद उन्होंने पाया कि लड़ाई की दूसरे तरीके भी हो सकते हैं जो कि अहिंसक हैं यानि अहिंसक लड़ाई के उन्होंने कोिश को NAKAR का भाव नहीं व्हें किया बलकि अथर का भाव वहरा को मानते हैं और आप चे गेवारा के लगानिफ लें जो कि चए गेवारा को ज़्यादा उΠार किया कोसिद का ने कूछिछ करने क्यों कर सकते तो आपके इन लेखों में आपने कोशिश की कि गांधी और चे में एक समानता हैं खोजने की, तो इसकी क्या प्रसंगिकता है आज के जमाने में? समानता खोजने की कोशिश की ऐसा कहना तो ठीक नहीं होगा, लेकिन ये जरूर मैंने कहा कि गांधी वादी लोग, जो सामेवाद हैं, उसके बारे में एक अजीब किसम का गणा का बाव रखते हैं, और जो सामेवादी हैं, उनको गांधी को समझने में मुश्किल पेश आती ह मेरा मानना ये है कि दोनों तरफ से हाथ आगे बढ़ने चाहिए, मिलने चाहिए, आपके काम करने के तरीके जुदा हो सकते हैं, लेकिन आपके सरुकार अलग नहीं हैं, तो ये चीज जो है, जहां पे चेगेवारा जैसा व्यक्तिक आनतिकारी, वो गांधी को समझने की कोशिश कर सकता है तो अगर वो कोशिश कर सकता है तो हम को भी जो लोग गांधी विचार को मानते हैं उनको चेगेवारा या और ऐसे लोग जो करांथी का रही है उनको समझने की कोशिश करनी चाहिए और इसलिए इस दौर में खासकर जो संप्रदाइकता से लड़ने की बात है उसमें मैंनी महनता हूँ कि कहीं पर भी सामेवादियों में या गांधी वीचार में या गांधी वीचार के जो अनियाई है उनमें क Lucky बी बुनियादी फर्क हो सकता है उबतों कि हिंसा के साथ जो है वो जूजने वाला डखका ही बहुत सीमित है कोई बहुत इसमें विवाद की गुँढ़ाश नहीं है, हमारे पास में और कई तरह के राश्ते हैं, तरीके हैं, जिनके जरिए इनसे जूजा जा सकता है, लड़ा जा सकता है, लेकिन असल बात यह है कि चुक्त की राजनितिक दलों में फूट है, जगड़ा है, लेकिन विचार के इस त इस तरह की बीमारियां जो हमारे समाज के सामने मुभाय खड़ी हैं उन से लड़ने के लिए उनको एक होना चाहिए आप नाशनल इंटिग्रेशन काउंसिल के सदस से रहे तो इस काउंसिल की समाज में क्या भूमिका रही है और कितना प्रासंगिक है ये आज के समय में कोई बहुत ये मानें कि उसका कोई बहुत प्रभाव पढ़ता होगा ऐसा नहीं है लेकिन फिर भी मैं मानता हूं कि वो एक महत्वपून काम जो है हमारे यां होता था काफी समझ से मुझे नहीं लगता कि इस तरह का उसकी कोई दुबारा बैठे कोई भी है उसमें प्रदान मंत मंतरी की अद्यक्षता में तमाम मुक्यमंतरी तमाम जो और इदारे हैं और उसके साथ साथ समाज के और प्रतनी दी तो वो लोग बैठकर के ग्यानभावन जैसे बड़े हौल में इतनी बड़ी संख्या में और वहां जो है वो सांपरदाइकता की या राश्तिय संभाव की सरुद्धर्म संभाव की या ऐसी चीजें जो हमारे यहां घुन की तरह लग गई हैं हमारे विकास में समाज में खास कर उसकी अगर बैठके बात करते हैं तो उसका उसकी गूंज जो है वो तोड़ी तो बाहर निकलती है तो बिलकुल देरतक नहीं है ऐसा मैं मानता हूँ देरतक काम नहीं था उसको पता नहीं क्यों जो है वो अब उसको अप्रासंगिक बना दिया गया है और कोई नेशन इंटिकेशन काउंसल की अब तो इन दोनों में बात भी नी करता है तो मैं ही मानता हूँ कि यह चिंता की बात है आपने अपना कीमती समय में दिया इसके ल